दोस्तों, सर्दियों का मौसम आते ही अक्सर क्या होता है कि हड्डियों में दर्दें होनी शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपको चलने फिरने में और अपने रोजमर्रा के काम करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और कई बार तो हड्डियों में सूजन भी आ जाती है। ये सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आज मैं आपके साथ एक ऐसा ऐलोवेरा का हलवा बना रही हूँ दोस्तों। जी हाँ, हलवा आपने ठीक ही सुना, लेकिन ये वैसा हलवा नहीं है जो आप मजे मजे लेके खाएं। ये एक वैसा हलवा है जो एक दवाई की तरह काम करेगा। आप ये वीडियो पूरी एंड तक देखें। आपको अगर ये दर्दें होती हैं तो ये हलवा अगर आप बना के खाएंगे तो मैं आपको गारंटी देती हूँ आपको अपनी दर्दों में बहुत ही ज्यादा आराम पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, ऐलोवेरा का हलवा बना रहे हैं तो उसके लिए आपको ऐलोवेरा तो चाहिए ही। फ्रेश aloevera gel आपने लेनी है एक कप के करीब। आसानी से कोई भी प्लांट से आप कलम काट लें ऐलोवेरा की, और उसको आपने सबसे पहले क्या करना है कि आप किसी भी बर्तन में सीधा टिका के छोड़ दें एक घंटा करीब। ये स्टेप करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उसमें से आप नोटिस करेंगे जब आप ऐसे टिकाएंगे लिक्विड निकलेगा येलो कलर का, वो डिस्कार्ड करना बहुत ज़रूरी है। इसको निकाले बिना आपने ऐसे नहीं कंज्यूम करना होता aloevera gel. ये कितने लोगों को पता नहीं होता, लेकिन आपने ऐसा करना जरूरी है। इसके बिना कंज्यूम नहीं करना चाहिए, वो पॉइजनस हो जाता है aloevera gel. और कई बार क्या होता है फिर आप बनाते हैं आपको लगता है कि कड़वा टेस्ट आ रहा है, वो सारा रिजल्ट ठीक नहीं आएगा अगर आप ऐसे ये ट्रीटमेंट नहीं करेंगे। सारी जेल निकालने के बाद दोस्तों आप एक बार अच्छे से इसको साफ पानी से धो लें। ये मैंने सारी साफ करी हुई है निकाल के। और दोस्तों अगर आपको ताज़ी aloevera gel निकालनी नहीं आती तो मैं वीडियो के एंड में ऊपर लिंक दे दूंगी, आप क्लिक करके पूरी वीडियो देख सकते हैं। अब ऐसे जो जेल आपने निकाली है ना दोस्तों, इसको आपने मिक्सी में डाल के पूरे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है ताकि एक लिक्विड जैसा बन जाए। अब आगे दोस्तों आपने एक बर्तन में दो बड़े चम्मच जितना गाय का घी लेना है, क्योंकि ये आपकी हड्डियों को मजबूत करता है और आपकी बॉडी की इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। घी को पूरी तरह मेल्ट होने देते हैं। जैसे ही दोस्तों आप देखेंगे घी मेल्ट हो गया, तब आपने इसमें तीन लौंग डालनी है और एक टुकड़ा आपने दालचीनी का डालना है और इनको थोड़ा आपने भुनने देना है। जैसे ही ये दोनों चीजें भुन जाए दोस्तों, आपने इसमें सारी aloevera gel जो आपने ब्लेंड करी थी वो डाल देनी है और इसको आपने चलाते हुए भूनना है जब तक आप देखेंगे थोड़ा इसका टेक्सचर गाढ़ेपन पे ना आना शुरू हो जाए। लौंग दोस्तों आपके जोड़ों के दर्दों में आराम पहुंचाने का काम करता है और दालचीनी आपकी हड्डियों को मजबूत करने का काम करती है। जैसे कई बार आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और आसानी से कई बार क्या होता है कि आपकी हड्डी में फ्रैक्चर आ जाते हैं, वो सारी प्रॉब्लम को ठीक करने का काम करती है दालचीनी। और कई बार क्या होता है दोस्तों, अगर आपको गठिए की बीमारी होती है या ठंड की वजह से कई बार आपके जोड़ों में सूजन आ जाती है, उसको ठीक करने का काम करती है aloevera gel और आपको जो दर्दें हो रही होती हैं उसमें भी आराम पहुंचाने का काम करती है। कई बार क्या होता है दोस्तों, ठंड की वजह से आपके जोड़ों में जकड़न आ जाती है, चलने फिरने में आपको दिक्कत होती है, उसको ठीक करने का काम करती है ये aloevera gel. मतलब आप समझ लें ये नेचुरल ऐसी चीज है जो आपकी हड्डियों के लिए और ओवरऑल आपकी बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। ऐसे जब आप देखेंगे इतना गाढ़ापन आना शुरू हो जाएगा तब आपने इसमें और चीज़ें ऐड करनी है। आप इसमें डाल दें एक कप जितने पिसे हुए अलसी के बीज। अब साथ ही आप इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच जितने बादाम और अखरोट कुटे हुए और एक चाय का चम्मच जितना आपने इसमें डालनी है कलौंजी। अब सारी चीजों को आप एक बार अच्छे से मिक्स कर लें और इनको दो मिनट करीब आपने चलाते हुए कुक करना है। अलसी के बीज दोस्तों आपकी हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों कि आपके जोड़ों में ग्रीस की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से आपको मूवमेंट करने में दिक्कत होती है। तो ये जो अलसी के बीज है ना दोस्तों, ये आपके जोड़ों में ग्रीस बनाने का काम करते हैं और आपकी हड्डियों को मजबूत करते हैं। और दोस्तों बादाम और अखरोट तो आपको वैसे ही पता है कितने हेल्दी होते हैं। ये आपकी हड्डियों में कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं और आपकी बोन मिनरल डेंसिटी को बढ़ाने का भी काम करते हैं, जिसकी वजह से आपकी हड्डियां मजबूत रहती हैं। और दोस्तों कई बार क्या होता है कि आपके जोड़ों में फ्लूइड की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से आपको दर्दें होती हैं। वो फ्लूइड को भरने का काम करते हैं कलौंजी के बीज। बस दोस्तों दो मिनट करीब सारी चीज़ों को ऐसे भुनने के बाद आपने इसमें एक कप जितना दूध डालना है और आपने चलाते हुए तब तक कुक करना है जब तक आप देखेंगे सारी चीज़ें जो हमने डाली हैं वो इकट्ठी ना हो जाए, पैन की साइड्स ना छोड़ने लग जाए और दूध आप देखेंगे पूरी तरह ड्राई हो जाएगा। अब इस टाइम पे आप देखिए दोस्तों, जैसे अभी हम करछी चला रहे हैं ये पूरा पैन की साइड्स को छोड़ रहा है और दूध पूरी तरह ड्राई हो चुका है। बस इस स्टेज पे जब आप पहुंच जाएं, आपने फ्लेम ऑफ करनी है, इससे ज़्यादा कुक नहीं करना। अब फ्लेम ऑफ करने के बाद आपने लास्ट में इसमें डालनी है ब्राउन शुगर। ये आप अपने टेस्ट के हिसाब से जितना आप मीठा पसंद करते हैं उतनी आप डाल लें। मैं तो वन फोर्थ कप जितनी ऐड कर रही हूँ, लेकिन आपकी मर्जी है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन आपने दोस्तों वाइट शुगर का यूज़ नहीं करना। आप यहाँ पे ये ना सोचे कि आप वाइट शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं दोस्तों, ये आप दवाई जो बना रहे हैं ये ब्राउन शुगर से ही आपने बनाना है, क्योंकि ये भी आपकी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। इसमें मिनरल्स होते हैं जो आपकी हड्डियों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और दोस्तों अगर आप शुगर पेशेंट हैं और आप अपने लिए बना रहे हैं तो आप ये स्किप कर देंगे, आपने नहीं यूज़ करनी शुगर। बस ये चीनी डालने के बाद आप एक बार अच्छे से मिक्स कर लें और इसको आपने रूम टेम्परेचर पे आने के लिए छोड़ देना है। फिर आप इसको एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। और ये जो आपने बनाया है दोस्तों हलवा ऐलोवेरा का, जिसको आपने दवाई की तरह यूज करना है अपनी हड्डियों के लिए, ये एक हफ्ते तक जितना आपका चल जाएगा। अब ये आपकी दवाई तो बन गई है दोस्तों, लेकिन आप इसको कैसे लेंगे वो मैं आपको बताती हूँ।
एक बड़ा चम्मच दोस्तों भर के आपने लेना है सुबह सुबह खाली पेट एक कप गर्म दूध के साथ। ऐसे अगर आप रोज लेंगे तो आप देखेंगे जो आपको सारी problem हो रही है, हड्डियों की दर्दें और हड्डियों में जकड़न या हड्डियों से रिलेटेड कोई भी दिक्कत हो रही है, उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा आराम पड़ेगा। आप ये रेमेडी को ट्राई करें। फिर मैं आपको मिलूंगी नई वीडियो में नई रेमेडी के साथ। Bye bye.